हेलो गाईज अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दिजिए लेटेस वीडियो हर रोज पाने के लिए आज अपने इस वीडियो में पढ़ेंगे फ्रिक्षन फ्रिक्षन चेप्टर के बारे में आप सब जानते होंगे यह थेयरीव मशिन का एक मोस्ट इंपोर्टेंट चेप्टर है इसमें जो फ्रिक्षन में जो सबसे फर्स टोपिक आता है फ्रिक्षन और पिवर्ट और कोलर फ्रिक्षन और पिवर्ट हैं कोलन बेरिंग में चार पार्स हैं जिसमें साज इसमें हम इसका फर्स्ट पोर्शन है वो पढ़ेंगे फ्लेट हैं पिवर्ट बेरिंग फ्लेट को अपन हिंदी में हिंदी वाल इस्टुडेंट के लिए वताना जाओंगा कि इसको बोलते हैं चप्टी पिवर्ट बेरिंग अब इसको हम इस डाइगरांग की मदद से समझेंगे सबसे पहले एक रोटेटिंग शाप्ट है जो कि ये फ्लेट इसको जो निचे का पॉर्शन है वो फ्लेट है इसको जो इसकी सेंटर से डिस्टंस है वह पिटल आ रहे हैं और इस पर एक एक शियल लोट लग रहा है जिसको पन capital W दर से action load इसके जो axis के along लगेगा इसका जो अगर view देखेंगे ना top view तो आपन इसका मैंने side में दिखाए हुआ है इसका अपन को निकालने के लिए मैंने जो इस shaft का डाया है उसका जो बड़ा वाला circle है वो इसका मतलब पूरा डाया बता रहा है और जो अंदर का जो है अपने एक strip ले रहे है जिसकी मोटा ही DR है और जिसकी center से distance है R यह center से distance है R है और इसकी जो मोटा है DR है तो अब अपन इसको समझते हैं कि जो इसमें load लग रहा है W इसको अपन बोलेंगे axial load और जो R है R radius of bearing surface जो इसके center से है और मू होता है कि आपन friction में सब जाज़ेंदा है मू है constant होता है जो इसको बोलता है और coefficient of friction अब इसमें condition होती दो condition होती uniform pressure और uniform wear सबसे पहले मान रहे हैं अपन consider of uniform pressure अब uniform pressure में क्या होगा कि जो अपने ring ली है इस ring का area है तो area of ring area of ring होगा 2 pi r क्योंकि यह circle है circle का आप सब जानते होंगे area तो 2 pi r into इसकी मोटा DR हो गई अब axial load on ring जो इस ring पे जो load लग रहा है w उस w के लिए formula आता है del w is equal to p into a तो p into a यह अपना भी area निकाल दिया area को यह समें रखेंगे तो यह हो जाएगा 2 pi r into dr into p अब इसमें से इसका अपन integration करेंगे 0 से r के respect में तो यह क्या हो जाएगा जो constant है वो तो बाहरा जाएगे 2 pi और p constant बाहरा गया 0 से r इसका अपन integration किया तो आप सब जानते होंगे integration का जो simple formula है x की power n x की power n is equal to होता है x की power n plus 1 upon n plus 1 तो यहां पर अपने power क्या है 1 है तो यह हो गया r की power 2 by 2 2 से 2 cancel होने के बाल w is equal to 2 pi p upon r तो यहां से p हो जाएगा p is equal to w upon pi r square हाँ guys तो हमने p is equal to w upon pi r square तक निकाल लिया तो इसके आगे अपन जानते हैं कि friction force is equal to होता है fr is equal to mu into del w तो mu तो constant del w अपने जो formula से निकाला था 2 pi r 2 pi p r into dr into mu यह से multiply किया अब अपन friction torque का formula होता है tr is equal to fr into r जो अपना fr अभी अपने निकाला यह इसी में रखेंगे तो यह हो जाएगा r स r multiply होगा तो 2 pi p r square into dr into mu अब अब अपन को total torque निकालना है तो इसका integration करतेंगे total torque निकालने के लिए 0 सा r तक integration करेंगे तो 2 pi p mu जो constant होगा वो अपन बाहर लेलनेगे जो constant है 2 pi p और mu बाहर आने के बाद अपने 0 सा r अपन इसका integration कर लें integration के लिए आप formula जानते होंगे x की power n वाला वोई तो x की power n प्लस 1 अपन n प्लस 1 से यह हो जाएगा r की power cube upon 3 अब इसमें क्या करेंगे अपने p जो निकाला था यहाँ पर p की value रखेंगे p की value अपने जो first में निकाल थी p is equal to w upon pi r square अपने यहाँ पर value प्यूट गी तो pi से pi cancel हो गया और r square और r 3 तो यहाँ से r r square तो यह हो जाएगा 2 by 3 mu wr तो यह total door आगे अपने पास uniform प्रेशर के लिए t is equal to 2 by 3 mu wr अब अपन पावर का formula जानते power is equal to होता है t into omega और t अपने आगे और omega अपन जानते 2 pi n upon 60 होता है जिसमें n है वो number of regulation हेलो गाइस जैसा कि अब भी हम पढ़ रहे थे फ्लेट पिवेट युनिफोर्म फ्लेट पिवेट पिवेट बेरिंग तो उसका अपने एक case अपने steady किया था consider uniform pressure उसका अपने टोटल टोटी निकाल लिया था और power निकाली थी उसके बाद case आता है uniform wear उनिफोर्म वियर इसमें uniform wear में एक condition होती है PR is equal to C यह हमेशा constant होगा PR is equal to C तो यहां से अपने पास P हो जाएगा C upon R यह actually R है C upon R ठीक है तो अब अपन वहीं वहाँ पास जो उसमें condition लगे थी वहीं है axial load axial load dw formula आपने पहले निकाल लिया वही फोर्मूला में यहां दिखा है P is equal to 2 by R into DR तो P अपना अब यहां से यह है C upon R आ रहे है अपने value डाली C तो क्या होगा कि R स R cancel हो जाएगा यह R और यह R cancel हो गया तो अपने पास बचा 2 by C into DR अब अपने को total load निकालने के लिए इसका integration करेंगे 0 से R total load निकाने के लिए के W हो जाएगा W is equal to 0 से R इसका integration करेंगे 2 by C into DR तो 2 by C constant है बार आ जाएगा और DR का integration क्या होगा किवाल R हो जाएगा तो अपने पास जो value आगे W is equal to 2 by C R तो यहां से अपन C निकालने के C is equal to W upon 2 by R हो जाएगा तो अपने पास C आगे C is equal to आगे अपने पास W upon 2 by R अब अपने को friction टोर होता है अपने जानते हैं कि TR is equal to F into R F R अपने अभी पेचले वाले derivation uniform वाले pressure में निकला मैंने वहां से F R की value डारेक्ट लिए 2 by mu P R square into DR R यह R इससे इसमें multiply होने से यहां पे R square हो गया अब वापस इसमें अपन P की value रखेंगे P की value अपने को पता है C upon R तो 1 R स R cancel होगी है आप एक वाल R बच जाएगा तो 2 by mu C R into DR हो गया अब अपने को total torque निकालना है अभी तो total torque निकालने के लिए इसको वापस 0 स R तक integration करेंगे जो यह है value 2 by 2 by mu C R into DR अब 0 से integration तो T is equal to होगया 0 स R integration करेंगे 2 by mu C R into DR तो इसमें जो constant हो बार आ जाएंगे 2 by mu C बार आ गया 0 से R अपने integration करेंगे R का DR के respect में तो यह हो जाएगा R square by 2 तो 2 से 2 cancel हो गया तो T is equal to 2 by mu C R square अब यहाँ पर अपन C की value पूट करेंगे जो C की value जो की यह है C is equal to W upon 2 by R जो भी अपने पीछे निकाली है यहाँ पर अपन C की value पूट की तो R से 1 R cancel हो गया पाई से पाई कैंसल हो अपने पास के बता 1 by 2 W mu R तो T is equal to हो गया अपने पास 1 बटा 2 W mu R यह mu है और अब अपनको पावर निकाल लिए है तो पावर का formula आप जानते ही हो पावर P is equal to होता है T into omega यहाँ से power T अपना गया और omega आप जानते हो 2 pi N upon 60 होता है यह अपना जो derivation था plate pivot bearing का पूरा complete हो गया है इसमें अपने uniform pressure और uniform wear दोनों की अलगलग power निकाल लिया है और अलगलग power निकाल लिया है यह अगर आपका derivation exam में आता हो तो यह पूरा आपका complete है तो है दोस्तों मैं आपसे ही request है कि हमारे channel को like और subscribe करें और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को share करें ताकि हम और आपके लिए अच्छे से अच्छे video ला सकें thank you